那你看通通，你看通通围攻他哦。
दोस्तों, आपने हमारे भारत देश के कई रहस्यमयी गुफाओं के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी जगह की जहां आज भी Ramayana काल की सुग्रीव की गुफा मौजूद है। दरअसल Ramayana काल के अवशेषों को खोजते खोजते हमारे भारत के वैज्ञानिकों को एक ऐसी गुफा मिली जो सामान्य तो लग रही थी, लेकिन जब वो इस गुफा के अंदर गए तो तभी कुछ ऐसा देखने को मिला जिसे देखते ही वो समझ गए कि ये कोई सामान्य गुफा नहीं है, बल्कि ये वही गुफा है जहां सुग्रीव अपने बड़े भाई बाली से छुपकर रहा करते थे। वैसे तो वैज्ञानिकों की माने तो वो Ramayana काल को लेकर संदेह करते हैं, लेकिन जब आप इस गुफा के अंदर जाएंगे तो आपको एक साइन बोर्ड लगा हुआ मिलेगा जिस पर लिखा हुआ है कि यह गुफा सुग्रीव की गुफा है। अब बात ये आती है कि अगर वैज्ञानिक जब Ramayana काल को सच नहीं मानते तो आखिर उन्होंने इस गुफा को सुग्रीव की गुफा का नाम क्यों दिया? और तो और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस गुफा की खोज को सरकार द्वारा बंद करवा दिया गया है, लेकिन क्यों? आखिर वैज्ञानिकों को खोज करते हुए ऐसा क्या दिखा होगा जिसे देखते ही वो समझ गए कि यह गुफा सुग्रीव की गुफा है? आखिर क्यों इस गुफा को आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया? आखिर इस गुफा में ऐसा क्या था जहां बाली प्रवेश नहीं कर सकते थे? और क्या है इस रहस्यमयी गुफा का राज? यह हम आपको आज के वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए बने रहें हमारे साथ वीडियो के अंत तक, ताकि आप भी जान सकें इस रहस्यमयी गुफा के पीछे का सच। दोस्तों, Ramayana में जितने भी चरित्रों का उल्लेख है उन सभी की भूमिका अपने आप में महत्वपूर्ण है। राजा दशरथ सहित तीनों माताएं, गुरु वशिष्ठ, निषाद राजगुह, राजा जनक, विभीषण, अंगद इत्यादि जितने व्यक्तित्व Ramayana कथा से जुड़े हुए हैं, सभी अपनी अपनी भूमिका में महत्वपूर्ण लगते हैं। इन्हीं में से एक है सुग्रीव, किष्किंधा के राजा और प्रभु राम के मित्र। रावण द्वारा सीता हरण के बाद उनकी तलाश के दौरान ऋष्यमुख पर्वत पर प्रभु राम के सुग्रीव से भेंट होती है। यहीं राम को सुग्रीव पर उसके भाई बाली द्वारा किए गए अत्याचार का पता चलता है, जिसके बाद भगवान राम सुग्रीव को अपना मित्र मानकर उन्हें बाली के अत्याचारों से मुक्त करवाने का वचन देते हैं और उन्हें किष्किंधा का राजा घोषित करते हैं। दोस्तों, अपनी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि Ramayana में जिस ऋष्यमुख पर्वत की बात की गई है वो आज के समय में कर्नाटक राज्य के हम्पी में है। हम्पी कभी प्रसिद्ध विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करता था। यहीं पर वानर राज Sugriva और बाली की राजधानी किष्किंधा नगरी बसी थी।
हम्पी और उसके आसपास के क्षेत्रों में Ramayana काल से जुड़े विभिन्न साक्ष्य और कई स्थल आज भी मौजूद हैं, जिसे देखकर Ramayana के सत्य होने के पुख्ता सबूत मिलते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ राम जी के आगमन के भी साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ स्थित ऋष्यमुख पर्वत पर आज भी वो गुफा विद्यमान है जहां वानर राज सुग्रीव अपने मंत्रियों सहित रहते थे। Ramayana के अनुसार बाली से विवाद के कारण जब सुग्रीव को राजमहल छोड़कर वनों में भटकना पड़ा, तब वो अपने सहयोगियों सहित इस स्थान पर आए। अब यहाँ हम आपको बता दें कि बाली से बचकर आखिर सुग्रीव इसी पर्वत पर ही क्यों आए। तो दोस्तों, इसके पीछे की भी वजह थी। एक कथा के अनुसार इस ऋषिमुख पर्वत पर ऋषि मतंग का आश्रम था। ऋषि मतंग ने एक समय अपने आश्रम को अपवित्र करने के कारण बाली को श्राप दिया था। उस श्राप के अनुसार बाली जैसे ही क्षेत्र में प्रवेश करेगा उसकी मृत्यु हो जाएगी। यही कारण था कि सुग्रीव के लिए छिपने के दृष्टिकोण से यह स्थान सबसे सुरक्षित था। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस पर्वत पर आज भी ये गुफा मौजूद है जहां सुग्रीव ने अपने अनुयायियों के साथ मिलकर संकट का समय काटा था। और इसी जगह पर हनुमान जी ने प्रभु श्री राम और लक्ष्मण जी की मुलाकात सुग्रीव से करवाई थी। और किस तरह श्री राम जी ने उन्हें बाली से युद्ध में उनकी मदद की और उन्हें दोबारा किष्किंधा राज्य दिलाया, ये तो हम सब ने Ramayana में देखा ही है। लेकिन जो नहीं देखा वो है उस गुफा का रहस्य, जो कि आज भी एक रहस्य है। जी हाँ दोस्तों, इस गुफा से जुड़े आज भी कई ऐसे रहस्य हैं जिन्हें सुलझाना इंसानों के लिए काफी मुश्किल रहा है। कहा तो यह भी जाता है कि सन 1990 में इस गुफा में कुछ ऐसा घटित हुआ था जिसकी वजह से इसे हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। दरअसल इस गुफा में हमेशा हिंदुओं की आस्था जुड़ी रही है, क्योंकि यहां पर प्रभु श्री राम के चरण पड़े थे, इसलिए इस जगह पर हमेशा भारी भीड़ देखने को मिलती है। कहते हैं कि इस गुफा के अंदर एक सुरंग बनी है जिसके बाहर बैठकर एक बंदर हमेशा पहरेदारी किया करता है। लोगों का मानना है कि वो कोई साधारण बंदर नहीं है, क्योंकि वो 5000 सालों से उस गुफा की रखवाली कर रहा है जिसमें भारी खजाना छिपा हुआ है। वहीं कुछ लोगों का ये भी मानना है कि जहां प्रभु श्री राम के चरण पड़े थे वो जगह वैसे भी किसी खजाने से कम नहीं हो सकती। कहा जाता है कि सालों पहले यहां मीना और सुरेश नाम के दंपति गुफा के अंदर गए थे। वहां जाकर उन्हें अलग ही अनुभूति हुई थी, जैसे मानो वो किसी दिव्य दुनिया में आ गए हों। उन्होंने गुफा का कोना कोना घूमा और फिर वापस अपने घर आ गए। दोनों काफी थक गए थे, इसलिए घर वापस आकर मीना और सुरेश सो गए। तभी मीना को एक सपना आया, जैसे मानो कोई उसे गुफा के अंदर छिपे खजाने के बारे में बताना चाह रहा हो। मीना की आंख अचानक खुल गई। उसने घड़ी देखा तो सुबह के 4 बज रहे थे।
मीना धार्मिक चीजों में बहुत विश्वास रखती थी, इसलिए उसने ब्रह्म मुहूर्त में देखे हुए सपने को नजरअंदाज नहीं किया। उसने इस सपने के बारे में सुरेश को बताया, जिसके बाद दोनों ने यह तय किया कि वो रात में इस गुफा में जाएंगे। उन्होंने सोचा क्या पता वहां उन्हें कुछ ऐसा मिल जाए जिससे उनकी जिंदगी बदल जाए। रात होते ही मीना और सुरेश उस गुफा में खुदाई करने की मंशा से पहुंच गए। उन्होंने जैसे ही खुदाई शुरू की, उस गुफा की रखवाली करने वाले बंदर ने उन पर हमला कर दिया, जिसके चलते उन्हें वहां से वापस आना पड़ा। लेकिन दोनों ने जब उसी गुफा के एक छोटे से हिस्से की खुदाई की तो उन्हें भी एक हीरा प्राप्त हुआ। कहते हैं वो हीरा लेकर दोनों अपने घर वापस आ गए थे। पर जब ये खबर हम्पी की जनता को पता चली तो उन्होंने वहां के पुलिस स्टेशन में इस बात की शिकायत दर्ज करवा दी और उन दोनों को गिरफ्तार करने की मांग करने लगे। दरअसल हम्पी के लोगों का वहां से भावनात्मक जुड़ाव बहुत ज्यादा था, इसलिए उस गुफा से ऐसी छेड़छाड़ उन्हें पसंद नहीं आई। लोगों की मांग पर पुलिस ने आरोपियों को ढूंढना शुरू कर दिया, पर लगातार दो महीने की कोशिशों के बावजूद भी उन दोनों का कहीं पता नहीं चला। किसी ने कहा कि वो दोनों मर गए, तो कोई कहने लगा कि पुलिस के डर से दोनों भाग गए। लेकिन कुछ महीनों बाद इन सारी बातों को झुटलाते हुए मीना और सुरेश पुलिस के सामने हाजिर हो गए। लोगों के साथ साथ पुलिस भी उन्हें देखकर हैरान थी, क्योंकि वे लोग न सिर्फ सामने आए बल्कि उन्होंने पुलिस को वो हीरा भी दे दिया जो उन्हें गुफा से मिला था। जब पुलिस ने इसके पीछे की वजह पूछी तो मीना और सुरेश ने बताया कि जब दो महीने पहले हमें गुफा से ये हीरा मिला तो हम दोनों बहुत खुश हुए थे। हमें लगा था कि हमारी जिंदगी बदल जाएगी, लेकिन इसका बिल्कुल उल्टा हुआ। जिस दिन से ये हीरा हमारे घर आया उसके अगले दिन मेरा बेटा सीढ़ियों से गिर गया और उसे बहुत चोटें आईं। इसके कुछ ही दिनों बाद हमारे व्यापार में घाटा होने लगा। हमने जिन्हें उधार पैसा दिया था वे हमारे रुपए लेकर भाग गए। कुछ ही दिनों में हमारी सारी दुनिया उजड़ गई। इसलिए हम ये हीरा आपको देने आए हैं ताकि आप लोग इसे इसकी असली जगह पर वापस रखते। कहा जाता है कि वो हीरा तो उसकी जगह पर वापस रख दिया गया, लेकिन सभी की भलाई को देखते हुए सरकार ने उन्नीस सौ नब्बे में यह गुफा हमेशा के लिए बंद करा दी। स्थानीय लोगों का तो ये भी कहना है कि वो इच्छाधारी बंदर आज भी अदृश्य रूप से गुफा की रक्षा करता है। हालांकि समय-समय पर कई लोगों ने इस बात को नजरअंदाज करके गुफा के रहस्य और खजाने तक पहुंचने की कोशिश की है, लेकिन इतिहास गवाह है कि उनमें से कोई भी जिंदा उस गुफा से बाहर नहीं निकल पाया। और तो और सरकार ने भी कई बार इस गुफा के रहस्य को जानने के लिए कई वैज्ञानिक खोजें करवाईं, लेकिन उन खोजों में भी उनको कुछ हाथ नहीं लगा। बस जो हाथ लगा वो था Ramayana काल की चित्रकला, जो कि उस गुफा में जगह-जगह बनी हुई थी, जिससे ये बात सिद्ध हो गई कि यह गुफा Ramayana काल की है और यह गुफा किसी और की नहीं बल्कि किष्किंधा नरेश सुग्रीव की गुफा है, जिसके चलते इस गुफा को सुग्रीव की गुफा के नाम से प्रमाणिकता भी मिली हुई है।
आज भी इस गुफा के बाहर साइन बोर्ड पर आपको सुग्रीव की गुफा लिखा मिल जाएगा और उसके नीचे लिखा मिल जाएगा कि इस गुफा के अंदर जाना सख्त मना है। अगर आप फिर भी जाते हैं तो आप अपनी जान के खुद जिम्मेदार होंगे, जो कि एक साफ संकेत है कि गुफा के अंदर आपके साथ कुछ भी हो सकता है। और बेशक तौर पर जिस तरह इस समय आप सभी जो ये वीडियो देख रहे हैं और उत्साहित हो रहे हैं, वैसे ही आपसे पहले भी कई लोग इस गुफा के रहस्यों से उत्साहित हो चुके हैं, जिनका क्या हाल हुआ ये तो आप सभी जान ही चुके हैं। अब आप बताइए दोस्तों, आप में से कौन-कौन लोग सुग्रीव की इस गुफा को देखना चाहते हैं और कौन लोग इसे देखने की इच्छा रखते हैं? हम वहां के लोगों से अपील करते हैं कि जो भी इस गुफा को सामने से देख चुके हैं या इसके बारे में कुछ भी ऐसा जानते हैं जो इस वीडियो में कवर नहीं किया गया, तो हमारे कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस को ज़रूर शेयर करें। जाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर ऑन कर लें। धन्यवाद।